नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों अमीश देवगन के शो में इस लड़की ने Samajwadi प्रवक्ता को ऐसा खरी खोटी सुनाया है कि अगर इसको अंत तक देखते हैं तो जरूर समझ में आएगा, तो इसे एंड तक जरूर देखिएगा। Thank you, धन्यवाद।
बोला कि हमें कागज़ दिखाइए, तो जैसे बाकी सब सभी धर्म के जो ज- ज़मीन है उस पर सरकार का नियंत्रण है, तो इस पे क्यों नहीं होना चाहिए? आप लोग इसमें डर क्यों रहे? अगर आप सही हैं तो आप इसके सपोर्ट में खड़े हुई है ना, आप इसके खिलाफ क्यों हैं? मेरा क्वेश्चन यही है।
वक्फ बोर्ड सरकार के ही अधीन आता है, उसी की बॉडी बनती है, सरकार का ही चेयरमैन होता है, उसी के मेंबर्स होते हैं।
जी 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 जी, क्या सवाल है आपका?
हम तो उसको वापस
मुसलमानों की बात सर, मुसलमानों की बात करनी है ना तो मुस्लिम महिलाओं की बात करते हैं सर।
एक सेकेंड,
वक्फ बोर्ड में एक भी महिलाएं क्यों नहीं है सर? बिल में, बिल में महिलाएं, महिलाएं स्टेट से दो महिलाएं और सेंटर में दो महिलाएं।
एक सेकेंड, बोले, उन्हें अधिकार है बोलने का, ये बोले कि नहीं बोले? बोलने, बोलने का अधिकार है, बोलने जी।
सर मुझे मेरा अधिकार है, मुझे बोलने दीजिए।
एक सेकेंड, आप ऑडियो
से दो सर, क्या ये जैसे जैसे सुनिए, जैसे शहजाद पूनावाला पूरा देश रिप्रेजेंट नहीं करते, वैसे क्या दो महिलाएं सिर्फ मुसलमान औरतों को करती है रिप्रेजेंट, दूसरे दो?
मेंबर हैं, सात मेंबरों में दो महिला मेंबर हैं, इससे ज्यादा कितना लाओगे आप मुसलमानों को?
okay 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 okay. Rajkumar Bhati, एक सवाल है कि वैसे तो आपको मुल्क सेकुलर चाहिए, लेकिन सेकुलर देश में वक्फ क्यों?
नहीं, मैं जो बहन सवाल पूछ रही है, मैं नहीं कह रहा, हमारा संविधान कहता है हम भारत के लोग भारत को एक सर्वप्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए हमारा संविधान यहीं शुरू होता है।
बाद में ऐड हुआ है पंथ सेकुलर वर्ड 76 में ऐड हुआ है।
ये देश पंथनिरपेक्ष देश है। दूसरी बात, मैंने ये नहीं कहा केवल वक्फ बोर्ड से ही सेकुलर हो जाएगा। सभी अल्पसंख्यक धर्मों को मैंने बोला था, सभी अल्पसंख्यकों को अपने धार्मिक संस्थाओं का प्रबंधन करने, अपनी संपत्ति की देखभाल करने का अधिकार है, पूजा पाठ का अधिकार।
मेरा, मेरा प्रश्न है कि सेकुलर देश में वक्फ क्यों?
लेकिन इस चर्चा में मैं आपका जवाब दे रहा हूँ, एक चर्चा में भाई शहजाद पूनावाला ने एक बहुत अच्छी बात कही है, वो गुम गई उसमें, सुनी नहीं ठीक से।
जी
उन्होंने कहा पंद्रह अस्पतालों के नाम बता दो।
यस, मैं भी उस पर आना चाहता जी, मैं भी।
मैं इस बात का समर्थन करता हूँ। हमारी धार्मिक संस्थाओं को चाहे किसी भी धर्म की हो, बच्चों के लिए स्कूल खोलने चाहिए, अस्पताल खोलनी चाहिए, जनता की सेवा के लिए काम करना चाहिए। इस मामले में किसी को बुरा लगे, लेकिन सच्चाई ये है हमारे सिख भाई और ईसाई इस मामले में हमसे बहुत आगे हैं, हिंदुओं से भी और मुसलमानों से भी।
एग्जैक्टली, I endorse, yes.
वो ऐसी ऐसी संस्थाएं चलाते हैं जिनमें फ्री इलाज करते हैं और फ्री बच्चों को शिक्षा देते हैं, हॉस्टल में रखते हैं। ना तो हमारे हिंदुओं की ऐसी संस्थाएं दिखाई देती हैं, ना मुसलमान मुस्लिम समाज के कुछ मदरसे हैं, लेकिन अच्छी इस, इस स्टैंडर्ड की संस्थाएं
नहीं नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, भाटी, एक सेकंड,
जी जी, इन,
खुलनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा।
एक नहीं नहीं नहीं
आ, इनको, इनको हिंदुओं में ऐसी चीज नहीं दिखाई दे रही।
हमारे नहीं नहीं अब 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 बहुत
नहीं, एक सेकंड,
एक
ही जल्दी कर रहे हो यार आप, आपका नंबर आएगा और आपको तो हमेशा ही ज़्यादा समय देते हैं अमीश जी, आप क्यों चिंता कर रहे हो? हमारे हिंदुओं में
आपको सीटों के हिसाब से मिल रहा है ना
हाँ तुमसे ज़्यादा सीट आई है हमारी, हम यूपी की पार्टी हैं, तुमसे ज़्यादा सीट आई हैं, डिबेट यूपी में हो रही है,
देश में। अभी देश की बात हो रही है कि यूपी की बात हो रही है? देश की बात हो रही है, यूपी की है।
चलिए चलिए,
हाँ, यूपी की
ये स्टूडियो यूपी
अगर
कैसे हो गई डिबेट?
में है।
सीटों के हिसाब से करेंगे, सीटों के हिसाब से करेंगे तो रहमानी साहब का नंबर ही नहीं आएगा।
यूपी की डिबेट हो रही है, बताइए। हाँ हाँ।
मैं आखिरी
एक सेकंड
अब आखिरी बोल लो बोल लो
आखिरी वाक्य मैं
हाँ हाँ।
बोल लो बोल लो बोल लो।
आलोचना के लिए या नाराज करने के लिए नहीं, हिंदुओं को जगाने के लिए कह सक कह रहा हूं ये वाक्य।
मुझे एक वाक्य बोलने दीजिए। एक
हमारे एक एक मंदिर के पास इतनी प्रॉपर्टी है कि ये मंदिर यूनिवर्सिटी चला सकते हैं, एम्स चला सकते हैं, इस तरफ ध्यान देना चाहिए।
एक वाक्य, एक वाक्य।
ठीक है ठीक है ठीक है।
आपको बता दूं कि केवल हिंदुओं के धार्मिक संस्थान है जिससे टैक्स सरकार वसूलती है और कोई चर्च नहीं है, कोई मस्जिद नहीं है जिससे कि सरकार टैक्स लेती है और हिंदुओं के टैक्स से।
गलत बात कह रहे हैं, गलत कह रहे हैं, गलत है।
सुन लीजिए, अब ये अब ये पूरा मामला चल रहा है ना तिरुपति का।
सिक्स परसेंट टैक्स लेता है वक्फ बोर्ड।
इसके लिए हम
तिरुप एक सेकंड बीच में
अब अब अब
इसके लिए हम मोदी
मत अब आप
अब।
सरकार इसके लिए हम मोदी सरकार का विरोध करते हैं।
बीच में क्यों अब इतनी उत्तेजना क्या मैं हिंदुओं के लिए जब भी बोलता हूँ ये बीच में बोल पड़ते हैं।
मोदी सरकार अगर ऐसा करती
नहीं
हिंदुओं के लिए जब भी
है तो
नहीं फैक्ट फैक्ट fact
भाई
हम विरोध करते हैं।
fact
भाई ये क्यों
नहीं कह रहे हैं
ओके ठीक है।
अब अब एक सेकंड, अब एक सेकंड, एक सेकंड,
मोदी सरकार ऐसा करती है, हम मोदी
अब अब जवाब जवाब चलिए।
एक सेकंड।
सरकार का विरोध करते हैं इस बात के लिए।
राज्य सरकारें लगाती है टैक्स हर जगह। मोदी की सरकार है क्या? जहां पे आपके तमिलनाडु में मोदी की सरकार है क्या?
तो ज्यादातर राज्यों में आपकी सरकार है।
आ जाएगी तो आपके मुंह में घुसेगी शक्कर। चलिए सुनिए, अब मेरी बात पूरी होने दीजिए। मैं ये कह रहा हूं कि भाई हिंदुओं के संस्थानों पर अभी तिरुमला का मामला चल रहा है, हिंदुओं के संस्थानों पर जो टैक्स लगता है वो संस्थान भी हॉस्पिटल चलाते हैं और जो टैक्स लेते हैं वो टैक्स से हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई के लिए सरकार हॉस्पिटल बनाती है। हिंदू दुगना टैक्स देता है, फिर भी ये हिंदुओं के पीछे पड़े। और
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
और आखिरी बात, मुझे शिकायत वक्फ बोर्ड से भी इतनी नहीं है, सुन लीजिए।
तिरुपति का भी जिक्र कर दो।
ये जो निशिकांत दुबे ने बोला,
नहीं, हाँ मैं सबके बारे में जवाब देता हूं। ये तो वो वाले हैं कि जो अपने कागज दिखा नहीं सकते, दूसरों से जवाब मांगते, अपने जवाब नहीं दे सकते। अब सुन लीजिए, मेरी बात केवल इतनी है।
मेरे पास सारे कागज हैं।
हाँ तो दिखा दीजिए पंद्रह हॉस्पिटल जो वक्फ की जमीन पर चलते हैं।
नहीं, कागज
पंद्रह हॉस्पिटल दिखा दीजिए जो वक्फ,
एक बता बता रहे बता रहे पंद्रह हॉस्पिटल
हॉस्पिटल के कागज नहीं, नहीं सुनिए सुनिए सुनिए,
पंद्रह हॉस्पिटल दिखाइए,
पंद्रह हॉस्पिटल पंद्रह हॉस्पिटल, एक
जिस दिन आप
पंद्रह हॉस्पिटल,
मिनट का टाइम है, पंद्रह हॉस्पिटल,
सुनिए सुनिए सुनिए,
पंद्रह हॉस्पिटल, list
एक
जिस दिन
list list
दो तीन चार पांच स्टार्ट।
सुनिए सुनिए, जिस दिन आप नौ लाख एकड़ के कागज दे देंगे उसी दिन दे दूंगा,
start. हाँ जिस दिन ना आ गए ना, जिस दिन पे, चलिए आइए,
उसी दिन दे दूंगा।
नहीं है पंद्रह हॉस्पिटल के का, का नाम नहीं है, पंद्रह हॉस्पिटल के नाम है तो आपके पंद्रह के नहीं है?
इनके पास इनके पास है नौ लाख एकड़ के, इनके पास नौ लाख एकड़ के हैं, इनके पास है, आप दे दो।
चलिए
नहीं आपके पास है?
चलो आप इनकी वकालत कर रहे हैं, आप दे दो ना, आप दे दो।
नहीं नहीं मैं कह रहा हूं आपके पंद्रह हॉस्पिटल के नाम नहीं है।
अच्छा आप दे दो नौ लाख एकड़, मैं
चलिए
पंद्रह
पंद्रह नहीं बीस के दूंगा।
चलिए, मतलब समझ लीजिए, मतलब समझ लीजिए।
वैसे दस दस हॉस्पिटल के हिंदू मंदिरों से जुड़े अस्पतालों के नाम भी बता दें आप तो अच्छा होगा।
मैं अब केवल एक चीज कह रहा हूं कि बाकी सब छोड़ दीजिए, असली मुद्दे पर तो हम आज डिबेट ही नहीं कर रहे। दिल्ली में वक्फ बोर्ड कहता है कि ये जमीन मेरी है, जो गलत निकलता है हाईकोर्ट में। पर दूसरी जो खतरनाक चीज वो बोलता है मैं रानी लक्ष्मीबाई की स्टैचू नहीं आने दूंगा। दिल्ली माइनॉरिटी कमीशन बोलता है स्टैचू मत डालने दीजिए, वो
झूठ बोल रहे हैं, किसी ने ऐसा नहीं कहा, ऐसा
वो
स्टैचू आ जाएगा तो कानून,
कोई
कोर्ट में मामला गया, court.
वो वो दिल्ली माइनॉरिटी कमीशन ऐसा बयान है।
बयान वक्फ बोर्ड की तरफ से नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा कोई बयान वक्फ बोर्ड की तरफ से नहीं है। ये झूठ परोसा जा रहा है, ये झूठ
एक सेकेंड यार अमीश जी, ये तरीका खलत, फिर से वो इंटरप्ट कर रहे हैं।
Okay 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 okay.
परोसा जा रहा है।
वक्फ बोर्ड से मोहम्मद नाम के जो उनके अधिकारी हैं उन्होंने रिप्रेजेंटेशन दिया दिल्ली माइनॉरिटी कमीशन को, और माइनॉरिटी कमीशन ने फिर उनके रिप्रेजेंटेशन पे ऑर्डर पारित किया कि महारानी झांसी रानी लक्ष्मीबाई का स्टैचू अगर शाही ईदगाह पार्क में लगाया गया तो इससे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पैदा होगी। और हाई कोर्ट ने बोला यह सांप्रदायिक सोच है, कल का फैसला है।
ये वक्फ बोर्ड का बयान नहीं है, माइनॉरिटी
मौलाना कान खोल के सुन लो, आपके कान बंद है, आपके कान बंद है।
ये माइनॉरिटी कमीशन का बयान है, ये वक्फ बोर्ड का बयान नहीं है,
रानी लक्ष्मीबाई का विरोध होगा इस देश में,
पर रानी लक्ष्मीबाई तो
ये वक्फ बोर्ड का बयान नहीं है, माइनॉरिटी कमीशन का बयान।
रानी लक्ष्मीबाई का विरोध होगा।
राष्ट्रीय धर्म।
क्यों हिला डाला ना?
ये शो आप लोगों को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा।